फ्रेंड्स, अगर आपकी छाती में कफ जमा हुआ है, बलगम है, सर्दी खांसी जुकाम है या फिर एलर्जी है जिससे आपको बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है, तो आप इस घरेलू नुस्खे को आसानी से आजमा सकते हैं। ये नुस्खा एकदम आसान है और घर के ही कुछ सामान से बना सकते हैं। एकदम घरेलू नुस्खा रामबाण है। तो फिर आज चलिए बनाते हैं। इस घरेलू उपाय को बनाने के लिए लेना है पाँच से छः तेज़पत्ता, जिसको बेलीफ भी बोलते हैं, और एक टुकड़ा अदरक का। अदरक भी बहुत ज़्यादा नहीं लेना है। आप देख सकते हैं हमने यहाँ छोटे साइज़ का टुकड़ा लिया है, इसको छील लिया है। अक्सर हम लोग तेज़पत्ता का यूज़ सब्जी बनाने में करते हैं, लेकिन आज इसी तेज़पत्ते से आपको ऐसा उपाय मैं बताने वाली हूँ, मेरा खुद का आजमाया हुआ उपाय है कि बहुत ही ज़्यादा कितना भी पुराना बलगम हो आसानी से निकल जाता है। अब इस तरह से तेज़पत्ते को तोड़ के लेना है। बहुत ज़्यादा तेज़पत्ता नहीं लेना है, पाँच पीस ही लेना है। छोटे-छोटे मीडियम साइज़ का तेज़पत्ता होता है, बस उसी इतना ही बड़ा लेना है। अब इस तरह से तोड़ लेना है सारे तेज़पत्ते को। आप खड़ा खड़ा पीस भी तेज़पत्ता को ले सकते हैं या फिर इस तरह से तोड़ के भी। अब इस तेज़पत्ते को धो लेना है। अब लेना है अदरक। अब अदरक को पतले पतले स्लाइस में चिप्स की तरह से भी कट कर सकते हैं या फिर जो कूटने वाला होता है ना, बस इस तरह से कूट के भी ले सकते हैं। जैसे भी आपको सुविधा लगे वैसे भी आप ले सकते हैं, क्योंकि अदरक का फ़ायदा तो आप जानते ही होंगे। यदि सर दर्द है, सर्दी है, खांसी है, जुकाम है, तो आप आसानी से चाय बना के पिएंगे तो बहुत ही ज़्यादा राहत मिलती है। और राहत के साथ साथ इसमें गले में जितनी खराश होती है वो भी कम हो जाती है। अब इसको बनाना किस तरह से, एक बर्तन में पहले एक कप पानी डालेंगे। एक कप मेज़रमेंट आप बड़ा कप में भी कर सकते हैं, छोटा कप में भी, क्योंकि उबालना है, उबाल के आधा पानी नहीं करना है, बस थोड़ा देर उबालना है, पाँच से सात मिनट बस अच्छे से उबल जाएगा। जितने तेज़पत्ते और अदरक के गुण हैं वो सारे इसमें पानी में चले जाएंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देना है। अब इस पानी को थोड़ा देर गर्म होने के लिए छोड़ देते हैं। अब इस गर्म पानी में अदरक के टुकड़े को डाल देना है। अब अदरक का टुकड़ा को हमने डाल दिया है, जो तेज़पत्ता को तोड़ के रखा है उस तेज़पत्ते को भी धो के डाल देना है। बहुत ज़्यादा नहीं धोना है, बस इसके ऊपर जो भी डस्ट है, इम्प्योरिटीज़ है वो निकल जाए, बस उतना ही धोना है, पानी में डुबो के नहीं छोड़ना है। अब इस तरह से डाल देना है और गैस का फ्लेम मीडियम कर देना है और मीडियम फ्लेम में उबलने के लिए छोड़ना है। अब पानी में जैसे उबलने लगेगा वैसे ही चार पीस लौंग डाल देना है। बस चार पीस ही लौंग डालना है, क्योंकि यहाँ पे एक कप हमने पानी का यूज़ किया है। अब उबलने के लिए छोड़ देना है या फिर लौंग को आप क्रश करके भी डाल सकते हैं। अब मीडियम फ्लेम में हमें छोड़ना है। साथ में ही हम डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। जैसे ही सर्दी लगता है तो हम लोग दूध में हल्दी डाल के पीते हैं, बस उसी तरह थोड़ा सा हल्दी डालना है कि हल्दी बस अब डाल के अब उबलने के लिए छोड़ देना है। दस मिनट तक छोड़ना है मीडियम फ्लेम में कि अच्छे से उबल जाए। अब इसको उबलते उबलते दस मिनट हो गया। अब दस मिनट में गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं।
ये रेमेडी सर्दी खांसी जुकाम में बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है, बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलता है। जितने भी जमे हुए कफ हैं आसानी से निकल जाते हैं। आप बस रेगुलर आप इसका यूज़ करेंगे तो बहुत ज़्यादा लाभ होगा। अब गैस का फ्लेम ऑफ करके हम इसे ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं। अब इसे एक साफ़ सुथरे कंटेनर में इसे छान लेना है। एक छन्नी की मदद से जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद छान लें। बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है क्योंकि इसका इस्तेमाल गरम-गरम में ही करना है। तो इसका इस्तेमाल किस तरह से करेंगे, अब इसको लेना किस तरह से, यदि आप बच्चों को दे रहे हैं तो बच्चों को दो से तीन चम्मच से ज़्यादा ना दें, और क्योंकि बच्चे भी शौक से पी लेते हैं क्योंकि इसमें तीखापन बिल्कुल भी नहीं है और बच्चे को अच्छा भी लगता है। अब इसको एक छोटे से ग्लास में थोड़ा सा निकाल लेना है और निकालेंगे जब तो आप इसे गरम थोड़ा सा कर लें या फिर इसमें थोड़ा सा गर्म पानी ऐड कर लें। अब हमने एक ग्लास में निकाल लिया है। यदि आप प्लेन इस तरह से पी सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, यदि नहीं पी सकते तो आप इसमें एक चम्मच हनी डाल दें और हनी के साथ साथ थोड़ा सा नींबू। अब इसमें मैं क्या कर रही हूँ, आधा चम्मच नींबू का जूस डाल दे रही हूँ। नींबू ज़रूरी नहीं है लेकिन नींबू डालने से टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़िया आता है। नींबू भी शरीर के लिए फ़ायदा करता है। अब इस तरह से नींबू जैसे ही आप डालेंगे वैसे ही कलर चेंज हो जाएगा। इस तरह से मिक्स करना है बस और गरम-गरम ही पी लेना है। यदि गरम नहीं है तो आप इसे गरम पानी थोड़ा सा डाल दें। आप इस घरेलू नुस्खे को आसानी से घर में आजमा सकते हैं, बना सकते हैं, बच्चे बड़े सभी को दे सकते हैं, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। और जितने भी पुराने से पुराने कफ खांसी जुकाम है वो ठीक हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेमेडी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।